Welcome back to YouTube channel biology with medico. So आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे SIZES IN NCERT BIOLOGY। पिछले वीडियो में हम लोग ने देखा था न्यूमेरिकल डेटा जो ह्यूमन फिजियोलॉजी में था। अभी पूरे बायोलॉजी में शायद बॉटनी इसमें शायद मिक्स होगा, तो वो देख लेते हैं आज के वीडियो में। सो चलिए शुरू कर देते। डायमीटर ऑफ आरबीसी, शुरुआत ही हो गया डायमीटर ऑफ आरबीसी, तो वो होता है सेवन माइक्रॉन्स। ये भी याद रखने का है। पिछली बार हम लोग ने आरबीसी का दूसरा देखा था, मतलब उसमें काउंट आरबीसी काउंट देखा था और लाइफ स्पैन देखा था। वो अगर आपको याद है तो इधर बोल दो मेरे को, फाइव मिलियन से लेके five point five million millimetre minus cube, millimetre minus cube था। और लाइफ स्पैन कितना था, one twenty days, life span था वन ट्वेंटी डेज। आगे बढ़ते, स्मॉलेस्ट सेल, स्मॉलेस्ट सेल क्या है, स्मॉलेस्ट सेल का साइज़ क्या होता है, स्मॉलेस्ट सेल का नाम है mycoplasma. Mycoplasma is the smallest cell और उसका साइज है zero point three micron. So smallest cell याद रखना, माइकोप्लाज्मा ज़ीरो पॉइंट थ्री माइक्रॉन्स। आगे लार्जेस्ट सेल, लार्जेस्ट सेल तो ऑस्ट्रिच एग है और इसका साइज है fifteen point five centimetre. Fifteen point five centimetre is the largest cell, that is ostrich egg. तो ऑस्ट्रिच एग आपको पता है ऑस्ट्रिच का क्या होता है, उसका एग क्या होता है। सो आगे बढ़ते, आगे है typical eukaryotic cell. Typical eukaryotic cell उसका लेंथ होता है ten to twenty microns. Length of the typical eukaryotic cell, उसका लेंथ है टेन टू ट्वेंटी माइक्रॉन्स। आगे आया टिपिकल यूकैरियोटिक प्लांट सेल, इसका है फिफ्टी मिलीमीटर, फिफ्टी मिलीमीटर है इसका साइज। ये size of the typical eukaryotic plant cell is fifty, fifty millimetre. आगे देखते हैं साइज ऑफ द बैक्टीरिया, तो बैक्टीरिया का साइज क्या इधर है, थ्री टू फाइव माइक्रॉन्स। तो bacteria of the size of the bacteria is three to five micron, size of the bacteria three to five microns. आगे देखते हैं typical bacteria size, typical bacteria का साइज है one two two micron, typical bacteria का साइज वन टू टू माइक्रॉन। आगे वायरसेस आ गया, वायरसेस का साइज है ज़ीरो पॉइंट टू माइक्रोमीटर, याद रखना है आपको, वायरसेस का साइज है ज़ीरो पॉइंट टू माइक्रोमीटर। और ये आपको दिया हुआ है सेकंड लेसन में दिया है, बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में, बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में दिया है, वो थोड़े वीडियोस में आ जाएगा आपको वो भी। सो आगे देखते हैं गोल्गी सिस्टर्न है, diameter of the Golgi cistern है, मतलब वो गोल्गी अपरेटस का जो फोल्ड होता है, inner fold of the Golgi apparatus, उसको बोलते हैं गोल्गी सिस्टर्न है, और वो होता है zero point five to one M M, zero point five to one M M होता है वो। सो आगे length of the mitochondria, mitochondria क्या होता है, पहली बात वो है पावर हाउस। सब हमेशा ये याद बात रखना, याद रखना है, power house of cell, power house of cell को क्या बोलते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया, और वो होता है one two four point one micrometre, one two four point one micrometre होता है वो। आगे देखते हैं diameter of the mitochondria, diameter होता है उसका ज़ीरो पॉइंट टू से लेके one point zero micrometre, zero point two से लेके वन पॉइंट ज़ीरो माइक्रोमीटर। आगे देखते हैं length of the chloroplast, chloroplast का लेंथ है five to ten micrometer. Chloroplast का लेंथ है five to ten micrometer. Chloroplast का लेंथ है five to ten micrometer. So आगे देखते हैं width, width of the chloroplast. तो विड्थ ऑफ द क्लोरोप्लास्ट कितना है? Two to four micrometer. Length हो गया फाइव टू टेन माइक्रोमीटर और विड्थ हो गया two to four micrometer. So ये हो गया। आगे देखते हैं length of the E coli DNA. E coli का जो डीएनए होता है, ई कोलाई में जो डीएनए होता है उसका लेंथ है one point three six, one point three six milli micrometer, one point three six micrometer होता है इसका लेंथ। सो वो डीएनए ई कोलाई का जो डीएनए होता है उसका लेंथ होता है one point three six micrometer. तो अभी आपको ह्यूमन डीएनए का भी आएगा। ह्यूमन डीएनए का जो लेंथ है गाइस टू पॉइंट टू मीटर होता है और ह्यूमन डीएनए में कम से कम एक ह्यूमन डीएनए में सेवेंटी थाउजेंड टेराबाइट्स, टेराबाइट्स का जो ये हम लोग का स्टोरेज है उतना ये ऑक्यूपाई कर सकता है डीएनए में। सो वो याद रखना है आपको, one terabyte, uh, sorry seventy thousand terabyte एक डीएनए में ऑक्यूपाई हो सकता है। डीएनए का लेंथ है two point two metres, two point two metre मतलब लंबा है काफ़ी, टू मीटर बोले तो टू पॉइंट टू मीटर मतलब काफ़ी बड़ा है। सो आगे हम लोग पढ़ेंगे scientist and their experimental material, मतलब अलग अलग साइंटिस्ट के नाम है और उनका जो एक्सपेरिमेंट मतलब कौन से मटेरियल पे उन लोग ने एक्सपेरिमेंट किया था वो पढ़ेंगे और वो उसके कुछ फैक्ट्स भी देख लेंगे। सो पहला वाला आ गया एंगलमैन। एंगलमैन ने क्लैडोफोरा पे दिया था, तो इसका एक्सपेरिमेंट का मेन रीज़न क्या था? ऑक्सीजन। अगर प्लांट में ऑक्सीजन होता है क्या वो देखने के लिए, तो ये ऑक्सीजन इवोल्यूशन, तो ये ऑक्सी ये एक्सपेरिमेंट का नाम दिया हुआ है oxygen evolution, oxygen evolution experiment का नाम है। और याद रखना किसने किया था? एंगलमैन ने किया था, क्लैडोफोरा यूज़ किया था। उसके बाद बाद में आया Priestley, Priestley mint plant, mint plant, mint plant की वो जार वाला एक्सपेरिमेंट, बेल जार एक्सपेरिमेंट आपको याद होगा, बेल जार एक्सपेरिमेंट, उसमें मिंट प्लांट यूज़ किया है जिसकी वजह से वो माइस जो होते हैं वो सर्वाइव करते हैं और कैंडल को ऑक्सीजन मिलता है, कैंडल को ऑक्सीजन मिलता है, तो वो वाला एक्सपेरिमेंट है ये, कैंडल ऑक्सीजन मिलने वाला एक्सपेरिमेंट है। सो आपको याद रखना है ये bill jar bell jar experiment किसने किया था? प्रीस्टले ने किया था और मिंट प्लांट यूज़ किया था उसमें। आगे बढ़ते हैं वैन नील, पर्पल और ग्रीन सल्फर बैक्टीरिया, तो ये भी ऑक्सीजन से रिलेटेड है कि ये, ये जो दो बैक्टीरिया है गाइज ये ऑक्सीजन, ऑक्सीजन प्रोड्यूस करते हैं कि नहीं, उससे रिलेटेड एक्सपेरिमेंट है वैन नील का। सो ये भी आपको याद रखने का है। सो आगे बढ़ते हैं मेंडल, सबके मेंडल बाबा, सबको अच्छे से याद रहेंगे ये मेंडल बाबा। सो इसका एक्सपेरिमेंट तो आपको पता है, green pea plant, garden pea plant use किया था। गार्डन पी प्लांट का कॉमन नेम, सो उसका साइंटिफिक नेम क्या है, वो है पाइसम सटाइवम।
और आपको ये भी याद होगा कि ये वाला जो प्लांट था वो क्यों यूज़ किया था और कितने कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर्स यूज़ किए थे। तो आपको अगर याद है तो मेरे को बताओ इसमें कितने कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर यूज़ किए थे, वो थे सेवन कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर्स। और ये इसलिए यूज़ किया था क्योंकि इसका ग्रोथ फास्टर था और ईजियर ग्रोथ था, फास्टर और ईजियर ग्रोथ की वजह से यूज़ किया था। सो आगे देखते हैं म्यूटेशन। म्यूटेशन ह्यूगो दी वेरिस, ह्यूगो दी वेरिस ने म्यूटेशन के लिए कौन सा यूज़ किया था? Evening primrose. Evening primrose इसलिए यूज़ किया गया था क्योंकि इसका भी ये ग्रोथ फास्टर होता है गाइस और ये इजीली म्यूटेट हो सकता है, तो इसको भी याद रख लेना। म्यूटेशन ह्यूगो दी वेरिस ने म्यूटेशन के लिए इवनिंग प्राइमरोज यूज़ किया था, इवनिंग प्राइमरोज यूज़ किया था। सो आगे आएगा, आगे देखते हैं T H Morgan. T H Morgan Drosophila melanogaster. So ये आपको याद रखना है, टी एच मॉर्गन ने ड्रोसोफिला मेलागनेस्टर याद, याद रख लेना, मेलानोगेस्टर, ड्रोसोफिला मेलागो मेलानोगेस्टर यूज़ किया था। ये chromosomal basis of inheritance, chromosomal, chromosomal basis of inheritance chapter में है, chromosomal basis of inheritance, chromosomal basis of inheritance. आगे, आगे देखते हैं, आगे आ गया ग्रिफिथ एक्सपेरिमेंट। ग्रिफिथ एक्सपेरिमेंट किधर किया गया था? वो डीएनए ट्रांसफॉर्मेशन के लिए। आपको याद है कि ग्रिफिथ एक्सपेरिमेंट डीएनए वाले लेसन में है, सेवन चैप्टर में, उसमें ये किया गया था। और ये डीएनए ट्रांसफॉर्मेशन होता है कि नहीं बैक्टीरिया में, उसके लिए इन्होंने यूज़ किया था स्ट्रिप्टोकोकस निमोनिया। ये निमोनिया का बैक्टीरिया स्ट्रिप्टोकोकस निमोनिया। सो आगे देखते हैं हर्शी एंड चेज। तो हर्शी एंड चेज का जो मॉडल है उसमें डीएनए, डीएनए का जो मॉडल है उसमें बैक्टीरियोफेज यूज़ किया था, उसमें बैक्टीरियोफेज यूज़ किया था, ये भी डीएनए ट्रांसपोर्ट के लिए यूज़ किया था। सो आगे देखते हैं, आगे ये है Meselson and Stahl. Meselson and Stahl क्या डिस्कवर किया था? वो EXPERIMENTAL मटेरियल जो था उनका वो था ई कोलाई। हम लोग को याद रखना E coli was the experimental material for Meselson and Stahl. So आगे देखते हैं, आगे बढ़ते हैं हम लोग टेलर विसिया फेबिया। ये टाइलर है, टेलर विसिया फेबिया यूज़ किया था। और ये डीएनए, अगर डीएनए रूट के, रूट के टिप में प्रेजेंट होगा, मतलब सबके रूट कैप के थोड़े ऊपर रूट टिप जो होता है उधर अगर डीएनए प्रेजेंट है क्या, ये चेक करने के लिए टेलर्स भाई साहब ने ये यूज़ किया था विसिया फेबा। तो इसको उनका जो रिजल्ट था वो शायद पॉजिटिव था, वो पॉजिटिव था मतलब रूट के टिप में भी डीएनए होता है, तो वो आप, आपको याद रखने का है टेलर का विसिया फेबिया। और तो ये था मेलविन केल्विन। तो मेलविन केल्विन का सी थ्री साइकिल और उसका ही दूसरा नाम है केल्विन साइकिल। और ये जो साइकिल था केल्विन साइकिल फोटोसिंथेसिस के लिए, तो उसके लिए एल्गल फोटोसिंथेसिस के लिए यूज़ किया था उन लोगों ने, अलगा, अलगा यूज़ किया था केल्विन साइकिल बनाने के लिए मेलविन केल्विन। और इनका सबसे मेन साइकिल है केल्विन साइकिल। ये साइकिल्स भी हम लोग थोड़ा वीडियो में पढ़ लेंगे, थोड़ा थोड़ा आसानी, आसान स्टेप्स में। तो आगे देखते हैं। सो इतना ही था आज के वीडियो में, इसलिए अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको इस वीडियो को लाइक कर दो, कमेंट कर दो, जितना हो सके उतना शेयर कर दो, और इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना गाइस। Thank you.